हेलो फ्रेंड आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी मैदा की पुवा जिसमें मैदा ले लेंगे चीनी ले लेंगे थोड़ी सी और इलाइची ले लेंगे कुट करके उसमें साब कुछ डाल के फिर पानी के साथ एक घोल तयार करना है हमें अच्छी तरह से इसका घोल मतलब मास थो लम ना होना चाहिए उसके बास हम इधार ले लेना एक कराएं उसके आधिसको सेंटर पर थोड़ा थोड़ा डाल करके इसका गोल गोल के तरह बनाना है कार दिए अपे लाइक से करके ृधर वीडियो पुरा देखा कीजिए लाइक कमेंट सेर कर दिया किजिए यूइसे करके हमारा सारा पूआ रेडी हो जाएक और हम ऐसे ऐसा वीडियो डेली लायकर एगर आपको मेरा भी कोई सपोर्ट नहीं करता है उसके आदेखिये मारा पूआ ये क्रेडी हो गया एसे करके हम दीरे-दीरे करके कर चान लेते सारा पुवा आरं सोस्ते कि अपनी फ्रेनलों को फिरा दे कि इसमें ज्यादा कुछ नहीं ताम जाम में बस आपको मैदा लेना है हम इसमें 500 ग्राम मैदा लिये थे अब जितना अपना परिवार के नुसार ले ले 500 ग्राम एक किलो जितना उसन उसार चीनी डाल दे इलाहिची पॉडर डाल दे काजु किसम से तो डाल सकते हैं पानी एक साथ घोल बना के पुआ बजागा थेंक यू